कुरूना वायरस महामारी की चलती देश भर में हालात गंभिर बने हुए हैं। कुरूना वायरस संक्रमित लोगों की संख्या में तेजी से हो रही बडोतरी को देखते हुए सरकार ने सिब्यस्ती दस्वी बोट की परिक्षाओं को रद कर दिया है। जबकि बारवी की परिक्षाओं अस्तगित की है सिख्षा मंत्री ने इस बात की जान कर दिती है। के लिए स्तथी अनुकूल होने पर परिक्षा में बैठने का अपसर दिया जाएगा। सिख्षा मंत्री ने यह भी कहा कि बोट द्वारा एक जून 2020 को इस्तथी की समिक्षा की जाएगी और इसकी आधार पर बाद में डीटील साधा की जाएगी। परग्षाओं के सुरवाद से कम से कम जो है 15 दिन पहले नोटीस की जारी कर दी जाएगी। परधान मंत्री नेंद्र मोदी ने सिक्षा मंत्री के साथ बैठक की जिसमें यह आहम फैसला लिया गया है। बता दिये कि परधान मंत्री नेंद्र मोदी ने आज पर इक्षाओं के मुद्दे पर केंदे सिक्षा मंत्री रहमेश पॉक्रियाल निसंक और केंदे सिक्षा सचीम और कई सर्स अधिकारियों को एक बैठक के लिए बला गया था। बैटेक के बाद एक बयान में जारी कर बताया गया कि कि इन सरकार ने दिस्भर में COVID-19 महमारी के बरती मावलू की मद्दे नजर सिबेसी के दस्वी के परिक्षारत कर दी है जबकि बारवी के परिक्षा अस्तगित करने का फैसला लिया गया है तो ये था सिबेसी बोर्ट से जो ये काफी बड़ी खबार आप लोगों का सिबेसी बोर्ट जो एक्जाम है गैंसिल हो चुका है